Welcome to our digital library. Hello friends, MPMSU NTA की हाईएस्ट अपडेट देने वाले चैनल पर आपका स्वागत है। अब MPMSU ही नहीं, MPNRC की भी आपको हमारे इस चैनल our digital library पे हाईएस्ट अपडेट अवेलेबल होती है। तो स्टूडेंट का जो क्वेश्चन राइज हो रहा है, लगातार कमेंट बॉक्स में मैं कमेंट देख रहा हूँ कि सर एग्ज़ाम पोस्टपोन होने वाले हैं क्या, जो अभी न्यू टाइम टेबल आया है, और साथ ही साथ सर क्या एक नया टाइम टेबल आने वाला है, क्योंकि इलेक्शन को लेकर के काफ़ी क्वेश्चन राइजिंग है। तो जैसा कि दो बातें हैं इस पर मैं आपको क्लियर करता हूँ। एक कि एग्ज़ाम की डेट और जो इलेक्शन की डेट है उसके कारण पेपर पोस्टपोन कर रहे हैं क्या। दूसरा कि सर जैसे तैसे तो हम लोग की एग्ज़ाम की डेट्स आई है, क्या वो पोस्टपोन फिर से हो रही है कि नहीं, इसको लेकर के आपको आज का ये वीडियो है। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, तो वीडियो पूरा सुनना है ध्यान से और आपको पता चलेगा कि एग्ज़ाम पोस्टपोन कर रहे हैं क्या, जो अभी अप्रैल महीने वाला है। अभी जैसे कोर्ट का निर्देश आया है, कोर्ट ने क्या कहा है कि सुटेबल कॉलेजेस जो 169 कॉलेज है उनके एग्जाम होंगे, फिर अनसुटेबल कॉलेजेस हैं विथ माइनर डिफिशियंसीज, ये 74 कॉलेजेस हैं जिस जो कमेटी निर्धारित करेगी। साथ ही साथ एक है जो 65 कॉलेजेस हैं जो सुप्रीम कोर्ट से स्टे लगा हुआ है, छप्पन ऐसे कॉलेजेस हैं जो जिनका अनसुटेबल है, मतलब अपात्र पाए गए हैं, और एक है अपात्र, एक पात्र है विथ माइनर डिफिशियंसी कुछ 200 के साथ, तो ये चौहत्तर कॉलेजेस हैं। अब आप समझिए जो 169 कॉलेज है उनके तो एग्जाम होंगे, उनके फॉर्म फिलअप हैं, लेकिन जो अभी आदेश आया है कि चाहे स्टूडेंट सुटेबल हो, सॉरी चाहे कॉलेजेस सुटेबल हो, लेकिन स्टूडेंट तो सुटेबल ही है। स्टूडेंट के लिए क्या सुटेबल क्या अनसुटेबल, छात्र को तो एग्जाम देना ही है। तो अब जिन छात्रों और छात्राओं का एग्जाम देना है <clears throat> उनके लिए फॉर्म भरना तो एप्लीकेबल है। और जैसा कि अब 169 कॉलेज प्लस 49 कॉलेज प्लस 56 कॉलेज और प्लस 65 कॉलेज, यानी टोटल लगभग देखा जाए तो ये कितने कॉलेज होते हैं, 365 कॉलेजेस अप्रॉक्सीमेट। तो तीन सौ चौंसठ कॉलेजेस के टोटल अभी फॉर्म फिलअप हुए हैं क्या? अभी नहीं। तो अभी लगभग इन कॉलेजों का फॉर्म फिलअप होना बाकी है। इसके बाद जब फॉर्म फिलअप होने, क्योंकि हम सभी जानते हैं अगर फॉर्म फिलअप नहीं होता है तो फिर उनके एडमिट कार्ड्स नहीं आएंगे, तो फिर अपने आप ही एग्जाम को दो तीन पेपर आगे पोस्टपोन करना पड़ेगा। अब एक क्वेश्चन है तो सर पूरा ही पेपर पोस्टपोन होगा, ये क्वेश्चन राइज होता है। दूसरा, अब यूनिवर्सिटी इस पर ये सोच रुख कर रही है कि हमें पूरा पेपर ना पोस्टपोन करना पड़े, जैसा कि लगभग पोस्ट बेसिक बीएससी हो गया, बीएससी नर्सिंग हो गया, फिर उसके बाद एमएससी नर्सिंग हो गया, और साथ ही साथ आपके लिए जो BSc nursing third year, BSc nursing के फर्स्ट ईयर थर्ड ईयर दो पेपर हैं, दो एग्जाम्स हैं, दो सेशन के एग्जाम्स हैं, फिर पोस्ट बेसिक बीएससी का है और साथ ही साथ एमएससी नर्सिंग का है। ये चार संकायों का परीक्षा है। इनके टोटल देखा जाए तो एक जो बड़ी दिक्कत है कि जो इलेक्शन की डेट्स हैं और इनकी डेट्स है अभी कुछ कॉमन है, लेकिन सिर्फ इलेक्शन की डेट्स कॉमन करने के कारण ही पेपर आगे नहीं बढ़ा रहे हैं। इलेक्शन की डेट्स तो हैं, अब इसमें भी इलेक्शन की डेट्स को और इन डेट्स को कॉमन करेंगे तो छात्रों को, क्योंकि मतदान तो सभी के लिए है, तो इसको लेकर के हो सकता है डेट आगे बढ़ाएं, लेकिन पूरा टाइम टेबल पोस्टपोन कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, इसके लिए आपको मोस्टली ये समझना होगा कि अभी पूर्णतः ना करके वापस से जो जो एक एक दो दो दिन करके वो आगे पीछे करेंगे, मतलब जो शुरू के पेपर हैं जिन पे इलेक्शन की डेट से उनको पीछे कर देंगे, पहली बात। दूसरी बात, जो फॉर्म फिलअप नहीं हुआ है उन फॉर्म फिलअप होने के लिए ये भी क्लियर इंडिकेशन है कि अभी फॉर्म फिलअप करने की डेट्स वो चालू करने वाले हैं। मोस्ट प्रोबेबली आज और कल में नोटिस आ जाएगा, तो सभी स्टूडेंट्स अपने अपने कॉलेज के फॉर्म भर लें, जिससे 364 कॉलेजेस की एग्जाम एज पर शेड्यूल हो जाए, जिससे अन्य भी स्टूडेंट्स को दिक्कत नहीं आए। रही बात जो पैरामेडिकल के स्टूडेंट्स हैं, पैरामेडिकल के स्टूडेंट्स के लिए भी यही अपडेट है। आप लोग के एग्जाम्स अभी टाइम टेबल रिलीज़ नहीं किए, लेकिन फिर भी आप लोग के भी एग्जाम्स फॉर्म्स और ये टाइम टेबल रिलीज़ करने वाले हैं, तो वो इलेक्शन की डेट्स पे ना हो, ऐसा ध्यान रखा जाएगा। तो एक है इलेक्शन की डेट्स और दूसरा है कि अभी जो निर्णय आया है हाई कोर्ट से कि सभी ये, चाहे वो स्टूडेंट अनसुटेबल कॉलेज से पढ़ रहा हो, चाहे सुटेबल विथ माइनर डेफिशिएंसीज या सुटेबल कॉलेज, यानी लगभग तीन सौ चौंसठ कॉलेजों के स्टूडेंट के एग्जाम होने तय हो गए हैं। अब जिनके यहाँ सीबीआई जांच नहीं, उनका क्या, उनके लिए भी अब सीबीआई की जांच होगी और उनके लिए भी एग्जाम्स आएगा। जीएनएम को लेकर के और एएनएम, जीएनएम के जो रिजल्ट अभी अनाउंस हुए हैं, जिन जिन कॉल जिन जिन स्टूडेंट के जीएनएम के रिजल्ट अनाउंस हो गए हैं वो ज़रूर कमेंट करके बताएं, क्योंकि बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जीएनएम के जो ये कह रहे हैं सर रिजल्ट आया ही नहीं है। तो इससे ये पता चलेगा किस कॉलेज का रिजल्ट नहीं आया है और किस कॉलेज का आया है। ये वो कॉलेजेस हैं जिनका सुप्रीम कोर्ट ने स्टे लगा हुआ है। तो चलिए देखते हैं वीडियो में कितने लोग कमेंट करते हैं कि उनके रिजल्ट आ गए हैं और आपका रिजल्ट कैसा रहा, कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आपको इसके अलावा किसी तरह की समस्या आ रही है और मैं उसको नहीं एड्रेस कर रहा हूँ तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको लाइव सेशन रखना है तो आप उसके लिए भी इंडिकेट करिए और इसी तरह की अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल our digital को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।